जब क्रपाचारे रणभूमी से हटा दिये गए तब लाल घोडे वाले दुरदुर्श्वीर आचारे द्रोण ने धनुस्मान लेकर सुएत वाहन अर्जुन पर धावा किया द्रोण आचारे को निकट आते देख अर्जुन इस प्रकार बोले सार्थे तुमारा कल्यान हो जिस रत की धोजा में उचे डंडे की ऊपर पताकाओं से विभूशित उची सौनवाई वेदी प्रकाशित हो रही है वहाँ आचारे द्रोण की सेना है मुझे वहीं ले चलो यह बुद्धी में सुक्राचारे और नीती में ब्रहस्पती के समान है इन में संपूर्ण दिव्यास्त और समुस्त धनुर्वेद सता प्रतिष्ठित है इन विप्रिश रोमणी में छमा, इंद्रे सैयम, सत्य, कोमलता, सरलता तथा अन्य बहुत से सद्गुन, नित्य विद्धिमान है अता मैं इनी महाभाग आचारे के साथ इस समर्भूमी में युद्ध करना चाहता हूँ अता मुझे शीगर आचारे के समीब पहुचा दो अर्जुन को अपनी और आते देख द्रोडने सो नगाणों के बरावर आवाज करने वाले अपने शंख को बजाया तदनंतर महारथी और महापराक्रेमी कुंतिपुत्र महाभाहू अर्जुन हर्शुलास में भरकर उन्हें प्रणाम करके हस्तुए से सांतिपूर वक्त मधुरवाडी में यो बोले नमस्कार मेरा नाम है अजय मैं आप सभी का सौगत करता हूँ यह ग्यान का चक्र और आप सभी देख रहे हैं सब्त चक्र अर्जुन बोले आचार युद में आप पर विजय पाना सर्वता कटिन है हम लोग बहुत वर्शों तक बन में रहकर कष्ट उठाते रहे हैं अब सतुरों से बदला लेने की इक्षा से आए हैं अथा आप हम लोगों पर प्रोध ना करें अलग मैं तो आप पर तभी प्रह प्रहार करूंगा या पहले आप मुझे पर प्रहार कर लेंगे मेरा यही निष्चा है अता आप ही पहले मुझे प्रहार करें तब द्रोण ने अर्जुन पर 21 बांड चलाए किंतु पार्थ ने निकट आनी से पहले ही काट गिराया तो दंद द्रोण ने अस्तर चलानी की फूर्ती दिखाते हुए अर्जुन के रत पर सहत्रों बांड की व्रश्टी की जान पड़ता था आचारी ऐसाब करके अर्जुन की कुरोध को उभारना चाहते थे इस प्रकार भारत द्वाज नंदर द्रोण और क्रीडधारी अर्जुन में युद्ट छिड़ गया दोनो ने सब राजाओं को मोह में डाल दिया तद्रंदर सैनिक दोनों वीरों की सादू-सादू कहकर सरहाना करने लगे भला युद्ध में अर्जुन की सिवा दूसरा कौन द्रोणाचारे को सामना कर सकता है या छत्री धर्म कितना भयंकर है कि शिश्य को गुरु से युद्ध क करना पड़ रहा है तब द्रोणाचारे ने अर्जुन की रत पर बाणों का जालसा बिछा दिया और उन तेजस्वी बाणों दौरा उन्हें सूर्य की प्रभा को भी अच्छादित कर दिया जैसे मेग एक परवत पर जल की वर्षा करता है उसी प्रकार दोन अर्जुन को त बाणों दौरा ढख कर एक मात्र अंदकार में निमगनसा कर दिया तब द्रोणाचारे ने अपनी धनुष की टंकार फैलाते हुए उसे कानों तक खीचा और अर्जुन के बाणों को काट डाला उस समय जलतवे बासों के चटकने सब भयंकर शद्द हो रहा था इस प्रकार वे दोनों वीज सिर्ण विभूशित महावाणों की वर्षा करते हुए आकास को मानों उलकाओं से अच्छादित करने लगे महावाना द्रोण और पाणन अर्जुन का वह रूर्श कुन युद्ध ब्रत्तसुर और इंद्र के समान भयंकर प्रतीत होता था वे उस संग्रा रहे थे वे दोनों नर्श्रेश्ट जब क्रोध और अमर्ष में भर गए तब उनमें परस्पर देवताओं और दान्वों की भाती घमासान युद्ध छड़ गया पांडु नंदन अर्जुन आचारे द्रोण के छोड़े गए एंद्र वायव्य और आगने आधी अस्त्रो दौरा बारवार नश्ट कर देते थे द्रोणाचारे और अर्जुन के उस युद्ध में पार्त के बाणों से पीड़े थो कितने ही युद्ध मर गए थे उन दोनों के धनुष बाहर सैन करने में समर्थ थे वो उन धनुष को कपाते हुए तीके बाणों द्वार एक दूस असरे को विद्रीन कर रहे थे सद्रंदर रणभूमी में कुंती पुतर ने देव्वे गाणी धनुष को उचे उठाकर कुपे थो उसे दोनों हातों से खीचना आरंब किया वे तो टिट्टियों के जुंड के समान उनकी अधुद बान वर्षा देखकर वे सभी सैनिक आश द्रोन अचारे के रत के समीब आ गिरे द्रोन अचारे पर इस पकार बान वर्षा होने पर कौरफ सैनिकों में भारी हाकार मच गया अरजुन के इस पराकरम की इंदर ने बड़ी प्रसंसा की और उनके साथ जो वहां गंधर और अफसराएं आई थी उन्होंने भी उनकी मनही मन भूरी भूरी प्रसंसा की और उनकर अपना महान क्रोज प्रकट किया तब महभाहू अरजुन ने जिधर अस्वत्थामा था उसी और घोड़ों को गुमा कर आचारे द्रोन को भाग जाने का अवसर दे दिया अरजुन के उत्तम बाणों से द्रोन के कवच और ध्व पर्श होने लगा। उनके बाड़ों के जाल से आच्छादित होकर आकास सबोर से अंदकार मैं हो रहा था। उस समय ना तो सूरे प्रकाशित हो रहे थे और ना वायू ही चल पाती थी। अर्जुन ने अस्वत्थामा की घोड़ों को घायल करके अल्पजीवी बना दिया। देवता उसकी बड़ी प्रसंसा करने लगी। द्रोण, भीश में, गण और क्रपचार ये सबी महारती सादुवात देते हुए अस्वत्थामा की उस कारे की सरहाना करने लगी। तदनंतर अस्वत्थामा ने पार्थ की छाती में पुनाभारी आगाहत पहुचाया। उस सम पादू दंदन के पास दो देवे अक्षे दुख से कुंती पुतर शूरवीर अर्जुन रनभूमी में परवत की भाती अविचल खड़े रहे। परंतु संग्राम में सीगरता पूरवक बार बार सरसंथान करने वाले अस्वत्थामा के बान जल्दी समाप्त हो गए। इस आपके साथ इस पर का सानेते बना रहे, नमस्कार